दिल्ली से यूपी तक बगदादी ब्रिगेड आतंक के नए मॉड्यूल का परदाफाश हरकत उल हर्ब एसलाम ये नाम देश में आईस आईस के नए मॉड्यूल का है जिसका परदाफाश हुआ है एनाये की टीम ने दिल्ली और यूपी में बगदादी ब्रिगेड को बेनकाब कर दिया है एक या दो नहीं सोला ठिकानों पर छापे मारे जा रही है दिल्ली में सीलंपूर और जाफराबाद में आतंक के तार खंगा ले जा रही है तो यूपी में अम्रोहा और मेरट में छापे मारी जारी है अभी और बड़े खुलासे होने हैं एनाये को छापे मारी में बड़ी मात्रा में हत्यार और बारूद भी मिले हैं अम्रोहा में तो आतंकी साजिश के सुरार एनाये को मदरसे तक खीच कर ले गए मदर्से से कुछ लोग हिरासत में लिये गए हैं कुछ से पूछताच हो रही है अमरोहा में ATS और NIA ने छापे मारी की अमरोहा के गाव सैथ पुरिम्मा में चाँच जारी है एक तरफ UP तो दूसरी तरफ दिल्ली में NIA की काररवाई जारी है NIA के साथ स्पेशल सेल की टीम भी मौजूद है सूतरों के मताबिक बगदादी ब्रिगेड के गुर्गे किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने की फिराख में थे दिल्ली में भी कुछ संग्दिग्दों के पकड़े जाने की ख़वर है इस वक्त में दिल्ली के जाफराबाद इलाके में मौजूद हो और यहां पर NIA की टीम और दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की टीम ने आप देख पार है तकरिबन रात के ठाई वजे से रेट करनी शुरू की दरसल NIA को जानकारी मिली थी कि IS IS जो संगठन है उसका एक विंग है हरकत उलहर्व एसलाम इस संगठन के कुछ लोग यहां पर एक्टिव हैं और उनके पास भारी तादाद में हथियार और बारूद भी मौजूद है और वो दिल्ली के अंदर किसी बड़ी आतंकी साजिस को अंजाम देना चाहते है उसके बाद जाफराबाद के अलग-अलग इलाकों में एनाईय के टीम ने रेट करनी सुरू की दिल्ली और यूपी में चापे मारी के दौरान एनाईय को कुछ संगठ सामान भी बरामद हुआ है खुलासा हुआ है कि कुछ लड़कों का आनलाइन ब्रेन वाश की आ गया है उन्हें आईयस-ाईयस के तर्ज पर हमले के लिए उकसाया जा रहा है दिल्ली तक के वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं